गंधिनगना रुपाल खाते शुक्रवारे परंपरागत पल्ली योजाई गई पल्ली मा मूटी संख्यामा श्रधाडू उम्ट्या हता श्रधाडू ए मा बर्दायनी ना दर्श्रन करवानो लाहवो लेवानी साथे पल्ली मा घीनो अभिशेक कर्यो हतो रुपाल मा योजाई परंपरागत पल्ली पल्ली मा जुबा मडियू धत्तो नुगोडापूर परी एकवार घीनी रेलम छेलना दर्श्रियो अद्रश्यो छे गांधिनगर ना रुपालना ज्या परंपरागत पल्ली मा फरी एकवार घीनी रेलम छेल जुबा मडि आ पल्ली मा मोटी संख्या मा श्रधाडू ओ जोडाया प्रतिवर्शनी जैम आवर्शी पण खीजुडाना व्रुक्ष मा थी पल्ली तैयार करवा मावी अनि भावी भक्तो ये पल्ली पर घीनो अभिशेक कर्यो एक मोटा ट्रक मा त्या मुख्वामा आवेला श्रणी बद पिपडाव मा पच्छी तेमा थी एक पच्छी एक डोल शुद्ध गी भरी ने पल्ली पर अभिशेक करता द्रशियो जोवा मडिया महत्व पोण छे के प्रतिवर्ष नवमा नौर्ते रुपाल मा पल्ली नू आयोजरन थतु होई छे आसाथे जोडायली दंत कथा अनुसार पांडव काडमा जंगलनी वच्चे गहरायला रुपाल पंथक मा खिजडाना व्रुक्ष्णी नीचे माताजी नी देरी हती पल्ली बनावी माताजी पासे मुखी हती आपची हस्तिना पुन्ना युद मा विजे मिडव्या बाद क्रश्ण साथे पांडवो फरी एकवार अहीं आव्या हता जि बाद सोनानी पल्ली बनावी ने यात्रा योजी हती आज समय थी एटले के 5000 वर्ष थी रुपाल मा वर्दाइनी माता नी पल्ली नो मेडो प्रतिवर्ष नवरात्री परवना नौमा नौरते यो जायए छे प्रतिवर्ष पल्ली मा हज़ारो किलो घी माताजी ने अरपाण करवा मावे छे अगी एटला मोटा प्रमाणमा होय चे किस थर पर घीनी नदियो वहे चे आवर्शी पल्ली मा मात्र ग्राम लोकोज भाग लेवाना हता तेना कारणे घीनी रेलम छेलतो जोवा मड़ी हती अने भावी बक्तो ए मा वर्दाईनी ना आशिर्वाद मेडव्या हता ब्यूरो रिपोर्ट मंतव्या न्यूस